जाहिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में ठीक है आज मैं लेकर आए आए आप लोग के लिए डिजिटल एजूकेशन का यूनिट 7 के इंपोर्टन कोश्टन्स ठीक है और मैंने जितना भी वीडियो सारे यूनिट को एक एक करके मैंने बना दिया और सारे कोश्टन्स इंपोर्टन कोश्टन है ठीक है और तो इसी बेस पर आप लोग त्यारी कर सकते हैं सारे कोश्टन इसी में से आएंगे क्योंकि सारे मैंने जो भी इंपोर्टन कोश्टन है वही मैंने लिए सारे सिलिबर्स के अकोडिंग ही कोश्टन है ठीक है और छे वी कि जो डिजिटल एजुकेशन होता है ओनलाइन पढ़ाए के दोरान हमारे हैल्थ पर कुछ एफेक्ट पढ़ने वाले उससे रिलेटेड यह यूनिट है पहले कोशन पर आ जाते हैं पर आप जाते हैं तो इसे हमारे साड़ी को मानसिक स्वास्त पर क्या पढ़ा पड़ता है और उसे हम कैसे बच सकते हैं तो क्योंकि हमको पता ही है कि डिजिटल एजूकर्शन के समय में आज के यूग में बच्चे पढ़ाएं मॉबाइल से कंपूइटर से पढ़ाएं और ज्यादा करते हैं ठीक है और इसमें ऑभर टाइम स्क्रीन में रहना ही आपको उसके हैल्थ के लिए जरूर कुछ नकु यह बहुत फायदेमन होता है क्योंकि तो घर ते पढ़ाएं कर सकते हैं घर ते किसी भी समय कर सकते हैं as well as teacher such as flexibility convenience and cost effective सब्सक्राइब कर सकते हैं कि आज के समय में ये पढ़ाय का एक बड़ा आसान और बड़ी सुविधाजनक तरीका हो गया है जो बच्चे पढ़ाय करते हैं नोट अनली कॉलेज स्टुडेंट बड़े बच्चे के साथ साथ छोटे बच्चे भी ओनलाइन पढ़ाय कर रहें ठीक है उसके बाद है है बट इट है क्रियेटेड सम फीजिकल एंड मेंटल चैलेंजेस फोर स्टुडेंट्स मेंटल है अगर ओनलाइन पढ़ाय के एक समय के लिभाज़े से हर समय मोबाइल के पढ़ाय करने को जैसे कई हमारे हैल्थ पर भी बुरा एफेक्ट पढ़ता है जैसे क्या होता है तो यानिक आपर आपर अपर दूर्म सकते हैं लिख गरेक्ण पर्लाइं नी फिरहतें है क्या नहीं करना थेख बढ़ता है कि अच्छा ही तो है ही इसके पढ़ाय हो रहा है सब चीज अगारे सारे कंटेंट इसे नोट्स वगएर तारे ओनलाइन मिल जा रहे है घर ते पढ़ाय करते तो फाइदा वह तो कुछ नुकसान भी नेगर्टीप क्या चीज है तेके नेगर्टीप कर देश कर एक कंगरी स्टुडेंस फिल एलाउन ज्यादा समय स्क्रीन में बिताने से एलाउन फिल अकेला पर फिल होगा इस बीन इस्टुडेंस सम्ताइमस फिल फोकस रिलेटेड इसु कभी-कभी देखा गया है कि जब बच्चे पढ़ाय करते हैं ऑनलाइन उसमें फोकस कर नहीं पाते कभी दू सब्सक्राइब को देखते रहने से कंप्विटर के देखते रहने से मार आँक से जो आपका धिलेटरी प्रॉब्लम होगता है धुंदला दिखाय देता यसे प्रोब्लम भी देखने को मिल जाते हैं फिर क्या है कि बैक पें एंड पेंड पेंड और शर्वाइकल पेंड या वीज़ दो फिर नोर्मल टो एक्स्पिरिएंस फ्लक्टुएशन इन यूर मुड एंड मोटिवेशन वें यू आर श्टडिंग ओंलाइन जिब आप लोग करते हैं तो थोड़ा सा मूड चेंजिंग हो सकता है थोड़ा मोटिवेशन का इसी हो सकता है माद फिल करते हैं कि बहुत जारा श्याइड है एनक्सियर पढ़िशेटा करते हैं इरिटेबल शीड शीड़ा है होपलिस मने लगता है कि उम्मीद नहीं है इस तरह का प्रप्रोब्लम भी आपको हो तर पर क्ते हैं यू में भी सफरिंग फ्रोम्मेंटल रिलेटर प्रोब्ल किसी को याद करना वो भी याद नहीं कर पाते हैं डिसीजिए नहीं ले पाते हैं छेंग इन यूर श्लीप रिए प्रब्डम हो जाता है कुछ से था यह कर दो सो करणा पर दो यह आंटा यह इस नोगा क básicamente यह नहीं से नहीं नपर दो समय आपके तोहितु जो होता है सद्धों की साओ जीलाज होता है आगे क्या है कि अध्य कर दो ऩो को दो कपिस्याजी् लरी चल्हिट्स सोस्कियरेश 1 विभेसट इस सहीर तो सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप एक रूटीन बना करें और रूटीन के अर रूटीन में हर सब्जेट के पढ़ाई को डिवाइड कर दे और इसके बीच में ब्रेक भी होना चाहिए जो टाइम टेबल रूटीन मस्ट हैप स्पोर्ट टाइम मीटिंग विद फ्रेंड्स लिजिक लिस्ट्निंग टाइम आप टाइम इसा बना इन आप लगज बी कनेंटेट विद फैंली के बाहिए ऐड़ी घाएट अच्छे खाना खाए जीक्रीओ का आप लिए जूसे में गडार गुमने पी जाएए वीक्सटाओं अब विक्ली आब्ण वीक्लिया पाहिश् कि एक्सर्साइज कर सकते हैं मेडिटेशन भी कर सकते हैं इस टोरी भूक भी पड़ सकते हैं उसके अलावे क्या कते है ओल्वेस ट्राय टुभी एपी कुस्त रहने के सबसे जरूरवियों होता है खुछ रहने का कोशिक करें ठीक है तो यह अभी तक हम लोग दिखा यू पहल सब्सक्राइब करते हैं नाव एड़ लाइन लर्निंग हैं इन डिफरेंट पार्ट अवरी इस्टुडेंट्स लाइफ आज के समय में ऑनलाइन पढ़ाए एक बहुत यरूरी हो गया बच्चे कर लाइब का अभी नंग हो गया ऑनलाइन लर्निंग प्लटफार्म है लाइब ऊंगेने बच्चे क्वाना इस बहुत रहें हो जाते हैं तो क्या-क्या होते देखिए यदि द्यान देफ नियुक्रेट्टाइब में तो प्रोब्म से बजने में योगा जो है हमारे व्याइज प्रेशन प्रोवर को बढ़ाता है और हमें हैं प्रोड़ करने का एक तरिकता तो में हैपी हर्मोन क्रीट करता है हमारे ब्रेन में आगे योगा यहां हम यह लिखा योगा इजा फिशी कल मेंटेल इस्प्रिश्वर स्ब्सक्थ एक तरीका से फिजिकल प्रेक्टिस होता है मैंटेल प्रेक्टिस होता है इस्ट भी में अपनाय जाते हैं चिंप運 सुट सर्दांडर्स द्धार्स एक प्रनायमा प्र het सब्सक्राइब करते हैं इसमें उसके बाद क्या है कि इस्टुडेंस हो आर नियू तो योगा में एड़ फोकॉस ऑन आशन योगा करते हैं उसे आसन में ध्यान देना चाहिए दा फीजिकल एक्सराइज और पोचिस वेन यू प्रेक्टिस योगा एट फॉकॉस्ट फोकॉस से बिडियर के जब शेयर को संब्सक्राइब करते हैं तो मखessäने करते हैं यूगिज साइंस एट्रेस्ट फोकॉस्ट बतेरने अवर वैवर फो यूजय करेंगा था सब्सक्राइब हो नहें बन्होंस चाहिए बनें इन पनार को माइंग इंटर शुडबूत करता मायन करता जोगा करते हैं माइंड को ट्रेन करता है हमारे माइंड को उस अकोर्डिंग लिए किसी भी परस्तिति के लिए तयार करता है ताकि इस्ट्रेस फेलना हुआ ठीक है कि आगे दिखते हैं कि यहां पर क्या है कि दो रोल औप योगा इन इंप्रूविंग मेंटल है हमारे मेंटल है उसको सही करने में योगा कैसे भूमी का निभाता क्या ग्या कर सकता योगा तो पहले पॉंट्स पर आज आते हैं क्या पहला पेंट हुए चाहिक प्रमोट मैंड फूलनेस हमारे मांड के सांती को बढ़ावा देता है तो मैंड फूलनेस जहां अपने जब जब जोगा करते हैं हम अपने माइंड को समझ पाते हैं कि माइंड में क्या चीज चल रहा होता है सुभक्ति हां तो गौंधी यां एक माइन इनगाटिव फूग dishon est और निगती थोड प्रादिश प्रनायम और बैथ टेकनिक्स क clapping अधस्य होता है यह सब चीज होता है जो हमारे ञाइडिक वारी को और और नेगाटिव यह ऑ दूर करता है दूसरा पॉइंट है इसमें बिल सेल्फ कॉंफिदेंस योगा समय कॉंफिदेंस को बढ़ हावा मिलता है हमें कॉंफिदेंस याद आ जाता है तो और जोगी प्रेक्टिस ब्रिंस आवर स्केटर्ड एवर्नेस फ्रॉम्द एटर्नल वर्ल्ड तो इंसाइड हमार मायंड क्या अब पर एक जिस्टेंस एंड टिच आस यह एंग कंप्लेटली माइस एक हमार दिमां चारतर से पहला रहता है और उसको एक जिगह में करता है ताकि हम समझ पाते हैं कि हमारा माइंड हमारा है ठीक है इस बुस्ट आवर सेल्फ कॉंफिदेंस इससे हमारा कॉंफिदेंस प्रड़ा आता है चले बढ़ते हैं अगले पॉंट पर यह करता है रिडियूस इस ट्रेस स्ट्रेस को कम करता था टेंसर को कम करता है इस ट्रेस डियो तो वेरियस रिजन इंक्लूड एंगर ग्रीप गिल्ट एंड लोग सेल्फ इस्टीम इस वेरी कॉमन इन कॉलेज योगा एफेक्टिबली वर्काण यूटिए उनाइटिंग दा बोडी और माइन एज वान जब इस टाइक प्रड़म होता है तो योगा काफी अच्छा काम करता है योगा क्या करता है हमारे माइंड को सांध करता है वी केंडू योगा प्रेफ्टी सचेज का पाल भाती संस माउंटेन पोज्ट वील पोज अनुलों विलों एटीरसी तीक है यह सब सारा योगा हम कर सकते हैं जो कि हमाइर और स्ट्रेस को काम करता है प्रोपर इंभार्में एक अच्छा इंभार्मेंट त्यार करना था कि किसी तरह कर टेंशन ना हो होता क्या है देखे एंसर को देख लेते डिजिटल इंगर इर्गनोमिक्स इस एक अंब्रेला टर्म फोर डिजिटल मोट्स एंड मैं मेथोड़ प्लानिंग रियलाइजेशन नीड़री weam, इस निच्छेशन फूंच करें मोटाम मेर्य पर टारिजिटल इन संवट इंगरं कि या था समयतर है उतर दिशान तोरे कहाने सफोर kol कर दो तुट निट सब्देट जाए गिजा अगजा थे प्रफट बाड सप्टबाइब करते हैं अगर अज्यसा इंवरुम्हार बना देंगे यहां पर काफी कंफेज आराम सप्ट अप्रेफ एक पर कोई भी दिक्कत ना हो तो बैच्छा जागा हो कोई किसी तरह का कई सोर न तो यह कोस्टन आप लोग का इस सेशन का आखरी कोस्टन था ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो